नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल Purity of life में मैं नीलम शुक्ला आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ शीघ्र विवाह और सुंदर जीवन साथी पाने का बहुत ही सरल और बहुत ही अचूक उपाय शेयर करने वाली हूँ। तो अगर आपकी शादी में देरी हो रही है, किसी भी वजह से देरी हो रही है, चाहे वो आपकी जन्म कुंडली के ग्रहों की वजह से भी देरी हो रही है या उम्र निकल रही है और आपके रिश्ते आने बंद हो गए हैं, तो इन उपायों को अगर आप करते हैं तो आपके विवाह के लिए रिश्ते आने लगेंगे, शादी की संभावना बढ़ जाएगी। अगर आप इन उपायों को करते हैं तो शीघ्र विवाह के योग बनने लग जाएंगे और सुंदर जीवन साथी की प्राप्ति होगी, सुलक्षणा जीवन साथी की प्राप्ति होगी। और जिन लोगों को मनपसंद पत्नी चाहिए, जिससे वो प्रेम करते हैं, उसी से वो शादी करना चाहते हैं, तो इन उपायों को करने से Prem Vivah में सफलता मिलती है। उपाय बहुत ही आसान है और आप बहुत ही आसानी से इन सभी उपायों को कर सकते हैं और इनका परिणाम जो है बहुत चमत्कारी है। इन्हें करने से आपको सुंदर और सुलक्षणा पत्नी मिलती है, शीघ्र विवाह की संभावना बढ़ती है और पत्नी ऐसी मिलती है जिसके गुणों से आपके परिवार में आपका मान सम्मान बढ़ जाता है, आपके कुल का मान बढ़ जाता है। सुलक्षणा और सद्गुणी पत्नी मिलती है इन उपायों को करने से। दोस्तों, आइए जानते हैं इन उपायों के बारे में, लेकिन वीडियो को पूरा देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ और चैनल को Subscribe करें ताकि आपको इस तरह की महत्वपूर्ण जानकारी आगे भी मिलती रहे। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन भी सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों, आइए बात करते हैं शीघ्र विवाह के लिए और सुंदर जीवन साथी पाने के लिए, मनपसंद जीवन साथी पाने के लिए पहला उपाय कौन सा है। दोस्तों, माँ दुर्गा की आराधना करने से मनपसंद जीवन साथी की प्राप्ति होती है। सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं माँ दुर्गा की आराधना करने की आराधना करने से। लेकिन शीघ्र विवाह के लिए दुर्गा सप्तशती का एक मंत्र है जिसका अगर प्रतिदिन आप जाप करते हैं तो इसके जप से आपको सुंदर और सुशील पत्नी की प्राप्ति होती है, सुलक्षणा पत्नी की प्राप्ति होती है। इस मंत्र का जाप करने के लिए दोस्तों आपको प्रातःकाल जल्दी उठना है, स्नान आदि से निवृत्त होकर भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करें। भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करने के लिए आप उस जल के अंदर तांबे के लोटे में जल लें और जल में आप लाल कनेर का फूल डालें और लाल चंदन डालें। दोस्तों, शीघ्र विवाह और सुंदर जीवन साथी पाने के लिए भगवान सूर्यदेव को जल में कनेर का लाल फूल डाल के और लाल चंदन डालकर अगर आप प्रतिदिन जल अर्पित करते हैं, इस जल से अर्घ्य देते हैं, तो आपकी मनोकामना जो है वो बहुत शीघ्र पूर्ण हो जाती है। तो आप सबसे पहले भगवान सूर्यदेव को जल दें स्नान के पश्चात। इसके बाद आप अपने घर के पूजा स्थान में माँ दुर्गा की मूर्ति या चित्र स्थापित करें। ईशान कोण में जहाँ पर आपका मंदिर है वहीं पर आपको ये चित्र माँ दुर्गा की स्थापना करनी है। अगर आपके पास पहले से ही स्थापित है माँ दुर्गा की मूर्ति तो आप उनकी पूजा कर सकते हैं, नहीं है तो आप एक लाल चौकी बिछा लें वहाँ पर लकड़ी की और उस पर लाल कपड़ा बिछाकर माँ दुर्गा की चित्र या मूर्ति को स्थापित कर लें और वहाँ पर आप शुद्ध घी का एक दीपक जला लें। गाय का शुद्ध घी मिल जाए तो बहुत अच्छा, नहीं तो आपको जो भी शुद्ध घी उपलब्ध हो वो आप उससे ही आप दीपक जलाएं माँ दुर्गा का। और हाथ में आप जल लें, पुष्प लें और संकल्प लें माँ दुर्गा के सामने कि आप इस मंत्र का जाप कर रहे हैं और शीघ्र विवाह के लिए, मनपसंद जीवन साथी पाने के लिए या सुयोग्य और सुंदर जीवन साथी पाने के लिए आप इस मंत्र का जाप कर रहे हैं। मंत्र का जाप आप कितनी संख्या में करेंगे, ग्यारह माला करेंगे या इक्कीस माला करेंगे या पांच माला करेंगे, जितना आपसे संभव हो उतने का आप संकल्प ले लें और ये आपको प्रतिदिन जाप करना है। इसलिए आप संख्या अपने अनुसार निर्धारित कर लें कि हर दिन आपको एक ही संख्या में इस मंत्र का जाप करना है। मंत्र है पत्नी मनोरमाम देहि मनोवृत्तानुसारिणीम तारिणीम दुर्ग संसार सागरस्य कुलोद्भवाम। एक बार और सुन लीजिए मंत्र, पत्नी मनोरमाम देहि मनोवृत्तानुसारिणीम तारिणीम दुर्ग संसार सागरस्य कुलोद्भवाम। इस मंत्र का जाप आपको प्रतिदिन करना है। आसन आपका होना चाहिए कुश का, वैसे तो, पर कुश का आसन आपके पास नहीं है तो आप लाल आसन बिछा लें, ऊनी आसन, और वहां बैठकर आप रुद्राक्ष की माला से इस मंत्र का जाप करें। समय निर्धारित कर लें कि आप किस समय में इस मंत्र का जाप करेंगे। जैसे अगर आप प्रतिदिन छः बजे इस मंत्र का जाप करते हैं तो आप प्रतिदिन छः बजे ही इस मंत्र का जाप आपको रोज करना है, आपको समय परिवर्तित नहीं करना है। पाँच दस मिनट इधर उधर कभी कभी हो जाता है, रोज नहीं चलेगा, पर ऐसा नहीं करना कि आज आप छः बजे कर रहे हैं तो कल आप आठ बजे करेंगे, फिर परसों आप नौ बजे करेंगे, ऐसा नहीं करना है। समय आपका एकदम निश्चित होना चाहिए, स्थान आपका निश्चित होना चाहिए कि आप किस स्थान पर बैठकर माँ दुर्गा के इस मंत्र का जाप करेंगे। संख्या आपकी निश्चित होनी चाहिए कि कितनी संख्या में आप प्रतिदिन इस मंत्र का जाप करते हैं। ये सभी चीज़ें निश्चित करके आप इस मंत्र का जाप अगर करते हैं तो आपके ये मंत्र जो हैं बहुत शीघ्र ही सिद्ध हो जाते हैं और इनका फल आपको प्राप्त होने लग जाता है। जैसे जैसे मंत्र की संख्या बढ़ती है वैसे वैसे आपकी मनोकामना जो पूर्ण होती है उसके आसार बनने शुरू हो जाते हैं। दोस्तों, पूर्व दिशा में आपका मुख होना चाहिए जब आप इस मंत्र का जाप करते हैं। माला आपकी निश्चित होनी चाहिए, एक ही माला से आप प्रतिदिन जाप करेंगे, माला का बदलाव आप नहीं करेंगे। ये इस मंत्र का नियम है, इस मंत्र जाप का, जो बहुत सिंपल है, बहुत इजी है, कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ आपको समय, स्थान और संख्या ही तो निश्चित करनी है। माला आप एक ले लें, उसी से आपको मंत्र जाप प्रतिदिन करना है, तो इतना कुछ भी मुश्किल नहीं है, आप आसानी से इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। प्रतिदिन आपको ये जाप करना है और तब तक आपको करना है जब तक कि आपकी मनोकामना पूर्ण होने के आसार होने नहीं लग जाते हैं या जब तक आपका विवाह नहीं हो जाता है। कई लोग पूछते हैं कितना करना है, कितना करना है ये बताना मुश्किल है, क्योंकि बहुत लोगों की मनोकामना बहुत ही जल्दी पूर्ण हो जाती है। वो दस दिन तक भी इस मंत्र का जाप कर लेते हैं और उनका काम बन जाता है। कई बार थोड़ा समय लगता है, कुछ लोगों को थोड़ा समय लगता है। तो आप अपने हिसाब से आप मंत्र जाप करते रहें और आपकी मनोकामना पूर्ण होगी, निश्चित ही पूर्ण होगी, इस बात का विश्वास आप अपने मन में रखें। और इस मंत्र का जाप आप करते हैं तो आपकी मनोकामना अवश्य पूर्ण होती है। बस ज़रूरत है सिर्फ आपके विश्वास की, वो आप अपने मन में जरूर रखें कि माँ दुर्गा की पूजा आप कर रहे हैं, आप मंत्र का जाप कर रहे हैं और माँ दुर्गा के सामने आपने अपनी अर्जी लगाई है तो वो अर्जी स्वीकार्य जरूर होगी। इस बात पर आप विश्वास रख के अगर आप ये उपाय करते हैं तो आपका ये उपाय जो है वो बहुत शीघ्र सफल हो जाता है। अगला उपाय है शुक्रवार के दिन भगवान शिव के मंदिर में जाना है, शिवालय में जाना है आपको, जहाँ पर शिव परिवार होता है पूरा, माता पार्वती होती हैं और गणेश भगवान होते हैं, कार्तिकेय और नंदी देवता होते हैं। जो शिवालय होता है वहाँ पर ये सभी चीज़ें हो, सभी देवता होते हैं। तो उस जगह पे जाके आपको सबका पूजा करना है। उसके बाद शिवलिंग का जल से अभिषेक करना है या कच्चे दूध से अभिषेक करना है। जल से भी अभिषेक कर सकते हैं, कच्चे दूध में आप केसर डालकर भी अभिषेक कर सकते हैं। इससे सुंदर जीवन साथी की प्राप्ति होती है। तो इस तरह से आप शिवलिंग का अभिषेक करें और शिवलिंग पर आपको श्वेत आग के फूल अर्पित करने हैं। 108 108 फूल आप अर्पित करें प्रत्येक शुक्रवार को। और जितनी बार भी आप उस फूल को अर्पित करते हैं, हर फूल के साथ आपको ओम नमः शिवाय बोलना है। ओम नमः शिवाय बोलते हुए 108 फूल आप अर्पित करेंगे प्रत्येक शुक्रवार को। 21 बेलपत्र आप अर्पित करेंगे। सभी बेलपत्रों पर आपको ओम नमः शिवाय लिखना है सफ़ेद चंदन से और उस पर भगवान शिवलिंग पर अर्पित करना है आपको। ये आपको प्रत्येक शुक्रवार को करना है ये उपाय, और 7 शुक्रवार तक कम से कम आपको लगातार करना है। आप आगे भी कंटिन्यू कर सकते हैं जब तक कि आपकी मनोकामना पूर्ण नहीं होती है, जब तक आपका विवाह नहीं होता है, लेकिन कम से कम 7 शुक्रवार तो आपको करना ही है ये उपाय। अगला जो उपाय है वो बृहस्पतिवार का व्रत है। गुरुवार का व्रत अगर आप करते हैं संकल्प लेकर, 16 गुरुवार का व्रत आप करें संकल्प लेकर के आप शीघ्र विवाह के लिए, मन चाहे जीवन साथी पाने के लिए, सुयोग्य और सुंदर सुलक्षणा पत्नी पाने के लिए बृहस्पतिवार का व्रत कर रहे हैं तो आपकी मनोकामना बहुत ही शीघ्र पूर्ण हो जाती है। भगवान बृहस्पति देव जो हैं वो विवाह के कारक हैं, वैवाहिक सुख के कारक हैं। तो अगर आप बृहस्पति देव की आराधना करते हैं और प्रत्येक बृहस्पतिवार को अपने स्नान के पानी में एक चुटकी हल्दी डालकर स्नान करें, अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके विवाह की संभावना बहुत ही शीघ्र बन जाती है। दोस्तों, ये सभी उपाय बहुत ही आसान है, बहुत ही सरल है, बहुत आसानी से आप इन सभी उपायों को एक साथ कर सकते हैं। अगर आप एक साथ करना नहीं चाहते हैं तो आप इनमें से कोई भी एक या दो उपाय जरूर करें एक साथ, ताकि आपकी मनोकामना जो है वो बहुत ही शीघ्र पूर्ण हो जाए।
दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आज की जो ये शीघ्र विवाह के उपाय के लिए जो जानकारी दी है मैंने, आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर कर दें, शेयर कर दें अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ, चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। उपाय करते रहें और जैसे ही आपको लाभ प्राप्त हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में किसी नई और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।